आगे क्या हुआ अभी तो कुछ पता नहीं, पर हम हाथ जोड़ के आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, हमारे बच्चे की सुरक्षा बढ़ाइए आप लोग, हमें नहीं चाहिए, हम पेपर नहीं देने देंगे अपने बच्चों को।
माँ बाप के दिल में इतना डर बैठ चुका है कि वो अपने बच्चे को school भेजना ही नहीं चाह रहे।
ब्लेड, रो, रोड, हॉकी, पता नहीं क्या क्या था। समझ लो कि लड़का अगर सर नीचे ना करता तो मेरा लड़का मर जाता। और
नमस्कार, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं India Time 24 News. 20 फरवरी से palam और सागरपुर के school के बच्चों का कुछ मामला चल रहा है, खबरें भी आप लगातार देख रहे हैं। मामला ये है कि जो सागरपुर के school के बच्चे हैं उनका सेंटर पड़ा है palam के मंगलापुरी school में, और वहाँ जब बच्चे एग्ज़ाम देने के लिए जाते हैं तो वहाँ उनके साथ मारपीट की जाती है और बहुत सारे बच्चों को बुरी तरह से पीटा गया है। मामला जब निकल कर सामने आया तो कुछ नेता आम आदमी पार्टी के कुछ कार्यकर्ता palam थाने पहुंचे। उन्होंने थाने पर जाकर सैकड़ों बच्चों के साथ कहा कि हमें सुरक्षा चाहिए। और जो आम आदमी पार्टी के नेता आपको बता दें, उन्होंने सोशल मीडिया पर यह प्रचार भी किया कि विधायक विनय मिश्रा palam थाने में एसएचओ से मिले, सागरपुर थाने में एसएचओ से मिले, उनसे बातचीत की और सुरक्षा बढ़ा दी। इतनी सुरक्षा बढ़ा दी कि गली गली में सिविल ड्रेस में police वाले खड़े हुए हैं, अब कोई हमला नहीं होगा। कल की बात है ये, कल उन्होंने इतना इतनी ज़्यादा प्रचार किया कि महाबल मिश्रा ने, विनय मिश्रा ने एसएचओ से मुलाकात की, इतनी सुरक्षा बढ़ा दी गई है कि अब कोई हमला नहीं होगा, चारों तरफ police चप्पे चप्पे पर तैनात हैं। बच्चे भी खुश हो गए, माँ बाप भी खुश हो गए, चलो इतना तो हुआ। लेकिन उसके बाद भी जो कुछ हुआ वो आज आपको दिखाएंगे। एक बच्चा मेरे साथ है, टेंथ क्लास का एग्जाम देकर आया था, उस पर हमला हुआ और हमला किया कम से कम 250 लड़कों ने। उनकी मां से हमने जिस तरह से बात की, उन्होंने बताया कि 250 लड़कों की भीड़ उनके पास आई और उनके बेटे पर हमला कर दिया। ये देखिए, ये मेरे साथ बैठा हुआ है, टेंथ क्लास में है, हाथ दिखाए इसका। और गनीमत रही कि भीड़ से बचकर कहीं गली में भाग गया, छुप गया, तो इसकी जान बच गई। अगर ये उनके हाथ लग जाता तो 250 लोग सोचिए क्या हश्र करते और मुमकिन है कि बच्चे की जान भी जा सकती थी। ये भी सोशल मीडिया पर बात हो रही थी कि सुरक्षा, सेफ्टी की उन्होंने, सेफ्टी का उन्होंने दावा किया और चार police वाले खड़े करके बोल रहे हैं कि हमने चप्पे चप्पे पर police वाले तैनात किए हुए हैं, और अगर चप्पे चप्पे पर police वाले तैनात होते तो क्या ये होता? उनकी मम्मी मेरे साथ है, पहले मम्मी से बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम रजनी है।
पहले आप ये बताइए क्या हुआ था कल?
school से तो हम दोनों सीधा ही आ रहे थे, तो ये इसने, हम आपस में दोनों बेटा माँ बेटा बात करते हुए आ रहे थे हम लोग, तो मम्मी कह रहा मम्मी यहाँ से नहीं चलेंगे। मैंने इसे आरटीवी में बिठाने की कोशिश करी, मैंने कहा बेटा बैठ जा, सेफ्टी से घर पहुँच जाएंगे हम लोग। तो कह रहा कि मम्मी सेफ्टी में वो तो ठीक है आपकी, पर बच्चे अंदर गाड़ियों में घुस घुस के भी मार रहे हैं, ई रिक्शा वालों को, सबको, गाड़ी, बसें, कोई चीज़ नहीं छोड़ रहे थे। एकदम अचानक से लड़के, हम दोनों बात करते, ढाई सौ बंदा आगे से आया, गलियों से निकल के आया और पीछे बैग से आया, और इसके साथ इसका दोस्त था, उसको भी हमने, अगर वो नहीं होता तो आज मेरा लड़का नहीं होता, आज मेरे लड़के की जान चली जाती है। लड़का गली में भागा हमारे, हमने इसको बहुत बचाया, इसने अपना सर बचाया, इसको बहुत कोशिश करी बचाने की। लड़का जाके पता नहीं कुदरती हमारा लड़का police की गाड़ी के आगे टकर गया, तो उन्होंने, हमने police वालों को भी फ़ोटो वोटो भेज रखी थी, इसकी कंप्लेंट डाल दी थी हमने पहले ही। तो इस वजह से हमारे लड़का थोड़ा शायद बच गया कैसे, नहीं तो मेरे लड़के की जान चली गई थी। उन्होंने मेरे पे भी हमला करा और उन्होंने हमला करा, मुझ पर फ़ोन भी छीना, मैं किसी केक की दुकान में घुस गई थी। मतलब अगर ऐसा रहा तो बच्चा ना school जाने जाओगे है ना घर रहने जोगे है। हम क्या करें बताइए आप हमें। अगर आप हमारी लोगों की सहायता नहीं करेंगे तो हमारे बच्चे तो सुरक्षित ही नहीं है किसी भी school में।
अच्छा, ये बताइए कितने लोग थे वो जो हमला करने आए थे और टूट पड़े थे आपके बच्चे के ऊपर?
सर मैंने तो अपना लड़का भगा दिया था, कितने पीछे से भागे हैं, मैं तो रोने लग गई थी वहाँ पे, मुझे पता ही नहीं लगा मैं क्या करूँ क्या ना करूँ। फिर मैंने इसके फादर को फ़ोन करा।
लगभग लगभग कितने लोग रहे हैं?
ढाई सौ तीन सौ से बच्चा बंदा तो कमी था ही नहीं वहाँ पे सर। और अगर हम आए भी हैं तो हमारे साथ एक लेडीज़ और थी, उसके पास एक लड़की थी, उसकी लड़की के सर पे भी मारा उन्होंने डंडा, लेडीज़ भी रोती हुई आई है। और आगे police वालों को हमने बोला, मैं police वाले के पास रोती रोती आई हूँ, उनको मैंने बोला कि सर ऐसे ऐसे हमारे साथ हो रहा है, मेरे लड़के को मारा है, मेरा लड़का भागा है वहाँ से। तो फिर वो जो police वाले थे उन्होंने वो डंडे थे उनके हाथ में, वो उनको वहाँ पे बचाने गए हैं। अब आगे क्या हुआ ये हमें नहीं पता।
अच्छा, जिस तरह से police कह रही थी और जो आ, कुछ समाजसेवी और नेता लोग ये कह रहे थे कि गली गली में चप्पे चप्पे और पुलिसकर्मी तैनात हैं, आपको पूरे रास्ते कहीं police वाले दिखे?
मुझे police वाला एक ही दिखा जब हम थोड़ा सा कैलाशपुरी से पीछे की साइड थे, जहाँ पे हम palam की साइड थे, बस वही दिखा। और मैंने भी यही बोला, मैंने कहा सर आप तो अभी school के पास ही खड़े थे, वगैरह हाँ। उसके बाद हमें ना कोई police वाला दिखा हमें, और ना हमारे को अपनी सुरक्षा दिखी कोई भी कि हमारा बच्चा सेफ जा सकता है घर।
अच्छा, ये पूरा मामला हुआ कहाँ पे, कहाँ पे घटना हुई है?
ये palam वाली रोड थी ना, palam वाली रोड से ही मतलब कि थोड़ा हमने पार ही करा होगा नाले के आसपास, वहीं हुई है। और ये पो, एक पौने एक बजे, दो बजे की, दो बजे के बीच की बात है ये।
और इसकी कंप्लेंट वगैरह दी है आपने?
सर हम गए थे थाने में, मैंने अपने लड़के की फ़ोटो भेजी थी थाने में कि मेरा लड़का ऐसे ऐसे बात होगी, मेरे साथ था, मैं उसको लेके भागी थी, पर मेरा लड़के को मैंने भगा दिया, वो अचानक से उन्होंने हमला करा। तो उन्होंने बोला कि आप अपने लड़के की फ़ोटो भेजिए, उन्होंने हमें अपना मोबाइल नंबर भी दिया, हमने लिया उनसे अपना उनका मोबाइल नंबर, हमने कॉल करा। फिर हमें थाने से फ़ोन आया कि आपका लड़का कितने साल का है, क्या है। मैंने कहा मेरा लड़का ये है और आपको मैंने फ़ोटो भेज दी है। तो उन्होंने फिर हमें फ़ोन करके बोला कि आपका बेटा थाने में आया है, आप लेके जा सकते हैं, पर थाने में जाके उस पर ही आरोप लगा रहे हैं कि तुम भी उसी के साथ हो। ये गलत है सर, ऐसे बच्चा अपनी जान बचा रहा है, उसको तो तुम समझ नहीं रहे हो, उस पर और आरोप लगा रहे हो हमारे लड़के के ऊपर।
कौन से
आगे क्या हुआ अभी तो कुछ पता नहीं, पर हम हाथ जोड़ के आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, हमारे बच्चे की सुरक्षा बढ़ाइए आप लोग, हमें नहीं चाहिए, हम पेपर नहीं देने देंगे अपने बच्चों को।
अच्छा ये बताइए, इतने दिन से वाकया चल रहा है, काफ़ी सारे बच्चे चोटिल भी हुए हैं, माँ बाप के तौर पर आपके दिल पर क्या बीत रही है, कितना खौफ, कितनी दहशत इसको लेकर?
सर पहले तो लग रहा था कि चल माँ बाप के साथ हुआ, जब अपने पे बीती तो पता लगा कि और माँ बाप के ऊपर क्या बीत रही होगी, जब अपने बच्चे पे भी बीती तो। तो थोड़ा बस हमें ये चाहिए, हम आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करते हैं, हमारे बच्चे की क्या ड्रेस के वजह से हमें पेपर नहीं दे पा रहे या क्या है, हमें अपने बच्चे की सुरक्षा चाहिए, हमें और कुछ नहीं चाहिए। पूरी हमें चप्पे चप्पे तक हमें police चाहिए, क्योंकि मेरे बच्चा घर तक पहुंच जाए सुरक्षित, हमें यही चाहिए।
तो देखिए माँ बाप खुद ये सोचने लगे हैं कि बच्चे को एग्ज़ाम ना ही दिलाएं तभी अच्छा है, क्योंकि इतना खौफ, इतना डर इनके दिल में बैठ चुका है कि ये चाह रहे हैं कि इनका बच्चा घर में रहे, एग्ज़ाम देने ही ना जाए, ये तक नौबत आ चुकी है।
ब्लेड, रो, रोड, हॉकी, पता नहीं क्या क्या था। समझ लो कि लड़का अगर सर नीचे ना करता तो मेरा लड़का मर जाता। और ये वहाँ ट्रेन के उधर गया था, इसके पीछे पीछे वहाँ भागते हुए गए थे, अगर उन्होंने किसी ने धक्का दे दिया होता था लड़के को तो मर जाता मेरा लड़का। तो
पहले तो नहीं कि कह रहे पीछे बीस तारीख से हो रहा जब बारहवीं का पहला पेपर था तो हम दोनों जा रहे थे तो बीच में ना ट्रैफिक बंद था, मैं बोला कि जाम लग रहा होगा तो हम धीरे धीरे जाने लगे, एकदम से ना वहाँ से शोर आया कि वो रही ब्लू शर्ट मारो, तो मैं मम्मी को छोड़ के भागने लगा, तो मेरे साथ मेरा एक दोस्त भी था, वो भी भाग रहा था, तो एक बंदा खड़ा होकर कह रहा कि इस गली में जाओ बचने के लिए, तो जैसी राइट हुई वो भी उनके साथ था, तो मेरे दोस्त को पकड़ लिया, मैं उल्टा भागने लगा रोड क्रॉस करके, बिल्कुल सीधा भागा, भागते भागते वो मेरे पीछे बहुत सारे बंदे आए और पीछे हर जगह से आ रहे थे वो गलियों में से निकल निकल के, आगे जाके गली बनती तो उन्होंने मेरे को वहाँ पे पकड़ लिया और पहला बार वो सीधा सर पे कर रहे, इतनी बड़ी स्टिक लाए थे और उन्होंने दो बार मेरा सर पे मारने की कोशिश करी, मैंने दो बार हाथ मारा, मेरा हाथ पे लगी और पैर पे भी मारा उन्होंने दो बार मेरी स्टिक।
अच्छा।
तो कोई बड़े बड़े अंकल से जा रहे थे, शायद में भी आर्मी के थे, तो उन्होंने मेरे को बचाया, नहीं तो छुरा निकाल रहे थे मेरे को मारने के लिए। फिर वहाँ से भागा तो गली के अंदर अंदर भी हर जगह थे, हर जगह से आवाज़ आ रही थी वो रही ब्लू शर्ट मारो, और कॉल कर करके बुला रहे कि हमने बंदा पकड़ लिया बस मारो, और वो, वो कुछ नहीं देख रहे, वो बस मार रहे हैं अंधा, जो हाथ मारा वो मार रहे हैं।
क्या क्या हथियार थे उनके पास?
उनके पास कड़े मार रहे हैं, इतने मोटे मोटे कड़े लेकर आ रहे हैं, इतनी बड़ी बड़ी स्टिक हैं, हॉकी स्टिक, रोड, और बस मार अंधा मारे चले जा रहे हैं और पहला बार सर पे कर रहे हैं।
तो ब्लू शर्ट को निशाना बना क्यों रहे हैं, कुछ इसका आइडिया है?
कह रहे कि किसी के बेटे को मारा है ऐसे ऐसे करके, तो वो कह रहा है कि जा ब्लू शर्ट दिखे बस मारो, कुछ मत समझो
हम्म,
इसके पैर पे भी मारा था, इसका पैर भी सूजा हुआ है।
बस। और भागते हुए मेरे पैर पे गाड़ी भी लगी है, मैं रोड क्रॉस कर रहा था बिना कुछ देखे, क्योंकि बहुत सारे थे वो, तो जाने तो गाड़ी भी लगी है, फिर भी मैं भागा हूँ बस, बस बच के कि मैं बच जाऊँ कैसे करके।
हम्म, हम्म।
और
अच्छा, आपके और कितने दोस्तों को चोटें आई हैं?
हमारी क्लास में और भी लड़के हैं जिनका सर फाड़ा है, उनके कड़े कड़े मारे सर पे और दो जगह टाके भी आए हैं।
हम्म, हम्म।
अच्छा ये बताइए, कल ये दावा किया जा रहा था कि चार तारीख को इतने police वाले तैनात होंगे चप्पे चप्पे गली गली में। आप जब school से घर की तरफ आ रहे थे तो रास्ते में कितने police वाले आपको तैनात दिखे?
मुश्किल से मेरे को palam की साइड बस एक या दो police वाले दिखे उस और आगे जाकर जहाँ पे वो एकदम से निकल के वहाँ कोई police वाला नहीं था।
अच्छा अच्छा अच्छा।
मैं बड़ी मुश्किल से जान बचा के कि police की जिप्सी से मैं टकरा गया एकदम और वहाँ पे police वाले अंकल आए तो उन्होंने मेरे को बोला कि क्या हुआ तेरी शर्ट वर्ट किसने फाड़ी? तो मैंने बोला कि सर मेरे को मारने के लिए घूम रहे हैं। उन्होंने मेरे को गाड़ी में बैठा लिया कि ड्रामे मत कर, तू भी उनके साथ ही है। फिर मेरे को police स्टेशन ले गए।
अच्छा अच्छा।
मैंने कहा सर मेरे को एक कॉल करने दो घर पे। मैंने और लोगों को ही बोला पब्लिक को कि सर मेरे को कॉल करने दो, कोई कर कॉल ही करने नहीं दे रहा था।
सागरपुर थाने ले गए।
हाँ जी सर। फिर वहाँ मेरे को बिठा के रखा, वहाँ पे ही मेरे पे ही आरोप लगा रहे थे कि तू भी उनके साथ मिलके मार रहा है।
अच्छा।
वो तो अच्छा मेरे पास मेरा आईडी कार्ड था, क्योंकि एडमिट कार्ड और क्वेश्चन पेपर मम्मी के पास रह गया था।
हम्म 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 हम्म
फिर मैंने वो दिखाया कि सर मैं पेपर दे के आ रहा था, तो उन्होंने मेरे को बिठाया है।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म तो देखिए ये हालात चल रहे हैं सागरपुर और palam के स्कूलों के बच्चों का जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। माँ बाप के दिल में इतना डर बैठ चुका है कि वो अपने बच्चे को school भेजना ही नहीं चाह रहे और बच्चे खुद खौफ के साए में जी रहे हैं और यही उम्मीद कर रहे हैं, यही मांग कर रहे हैं सरकार से कि police सुरक्षा बढ़ाई जाए और police सुरक्षा बढ़ाने के साथ साथ जो आरोपी हैं जिन्होंने हमले किए हैं बच्चों के ऊपर, उनको जल्द से जल्द गिरफ्तार करके सज़ा दी जाए। बहरहाल कैमरा जर्नलिस्ट प्रशांत के साथ Praveen, India time twenty four news.
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।